प्रिय विद्यार्थियों, बहुप्रतीक्षित जिसका आप बेसब्री से कई दिनों से इंतजार कर रहे थे, आज वही प्रकरण हम शुरू करने जा रहे हैं, संधि। और जैसा कि हमने पहले ही कहा था कि संधि को हम अनेक प्रकरणों के बाद में लेंगे। उसका कारण यह था कि उन शब्दों को बहुत ज़्यादा आप जान चुके हो, किस प्रकार से प्रत्यय में उनका खंडन या टुकड़े होते हैं, उपसर्ग में किस प्रकार से होते हैं, sabadshudhi में किस प्रकार से होते हैं आदि। और इन सब प्रकरणों को हम पहले देख चुके हैं। आपने अगर उन कक्षाओं को नहीं देखा है तो एक बार पूरी कक्षा को देख लें। आज हम महत्वपूर्ण बिंदु और हिंदी व्याकरण का हृदय और बहुत महत्वपूर्ण संधि का प्रकरण हम शुरू करने जा रहे हैं। देखिए, संधि, संधि यानी कि सम धन धि। अब कहने की आवश्यकता नहीं है, सम तो क्या है, उपसर्ग पहले लगा है, और ये, ये आगे धी क्या है, मूल शब्द। ये तो इसके शब्द की विशेषता और शब्द के बारे में चर्चा हो गई। लेकिन सवाल ये बनता है कि संधि कहते किसे हैं, संधि कितने प्रकार की होती है और कौन-कौन से संधि के नाम हैं। अगर हम पूरे चार्ट को एक साथ लेकर आएंगे तो शायद हमारे लिए समझना कठिन होगा और फिर सारा रेलम पेल हो जाएगा और आप सोचेंगे कि ये क्या है, ये तो हमारे समझ में नहीं आ रहा। तो हम उसी पूरे प्रकरण को जो काफ़ी विस्तृत और काफ़ी बड़ा है और काफ़ी महत्वपूर्ण है, उसको टुकड़ों में, खंड में विभाजित करके हम पढ़ने जा रहे हैं। आश्चर्य नहीं होगा आपको कि इसकी 10-20 क्लास भी हो सकती है, कितनी ही क्लास हो सकती है। या हमारे प्रकरण को जब हम पढ़ने बैठेंगे उस पर निर्भर है कि हमें कितनी कक्षाओं में आप कितनी जल्दी सीख रहे हो या हमें किस गति से और किस प्रकार से कौन से स्तर से हमें शुरू करना है, ये सब हम आगे वाली कक्षाओं पर निर्भर छोड़ देते हैं। और देखिए संधि, और संधि को हम छोटे-छोटे टुकड़ों में समझते हुए आगे बढ़ेंगे और ध्यान से आप कक्षा को देख लेंगे और इसको समझ लेंगे, सुन लेंगे, तो मुझे नहीं लगता कि आपको और कुछ कक्षा देखने की, पढ़ने की या और कोई आवश्यकता आपको शेष रह जाएगी, कोई, कोई कमी आपकी नहीं रहेगी। हमारी कोशिश है कि संधि जैसे महत्वपूर्ण प्रकरण को अगर ध्यान से और सावधानी से आपने अगर पढ़ा है तो अन्य प्रकरण तो आपके स्वतः ही तैयार हो जाएंगे।
और संधि क्योंकि हम सीधे ही संधि में इसलिए नहीं आए हैं कि बहुत सारे सवाल उठते बीच बीच में कि ये क्या होते हैं, प्रत्यय क्या होते हैं, उपसर्ग क्या होते हैं, sabadshudhi क्या है, पर्यायवाची क्या है आदि। तो उन सबको हम थोड़ा सा जान करके अब संधि पर आए हैं, इसलिए ये आपके लिए सरल बनने वाला है। दूसरी महत्वपूर्ण बात, क्योंकि आपके एक गद्यांश आएगा और उस गद्यांश में से ही हो सकता है कि संधि के सवाल पूछ लें। कोई भी एक शब्द आ गया उसी को रेखांकित करके कहा जाएगा इसमें कौन सी संधि है या इसका संधि विग्रह क्या होगा आदि। तो बात एक ही है, आप ये ना सोचें कि हम गद्यांश से ही पढ़ें, नहीं, गद्यांश से हमने खूब कक्षाएं ली है, शायद पाँच सात या दस गद्यांश तक हमने हल किए हैं और उनमें हमने सामान्यतः सारे प्रकार के सवालों को देखा भी है। अब हम इन प्रकरणों को पृथक से देख रहे हैं ताकि ये केवल इस परीक्षा के लिए उपयोगी नहीं है, आगामी परीक्षाएं जो आप देंगे या आप देने जा रहे हैं, जैसे कि सहायक आचार्य, जैसे कि प्रथम श्रेणी या प्राध्यापक परीक्षा, द्वितीय श्रेणी अध्यापक परीक्षा, या फिर तृतीय श्रेणी अध्यापक परीक्षा, या रीट या एसआई या कांस्टेबल या एलडीसी, सारी परीक्षाओं के लिए, क्योंकि आप पाठ्यक्रम देखोगे तो बिल्कुल ये तो जरूर लिखा हुआ मिलेगा आपको संधि। ऐसा मानते भी हैं कि व्याकरण का पर्याय संधि है। अगर संधि नहीं पढ़ी, संधि नहीं आती तो व्याकरण की कल्पना ही करना व्यर्थ और बेकार है। तो संधि पर ही सारे टिके हुए हैं, इसलिए संधि को बहुत सावधानी से और अब हम कक्षा को लेकर के पढ़ने जा रहे हैं। और देखिए उसी के संदर्भ में थोड़ी सी चर्चा, संधि क्या है, संधि किसे कहते हैं, संधि के कैसे भेद होते हैं, संधि में होता क्या है, इन सब बातों की जानकारी हम देख लेते हैं। देखो, संधि दो या दो से अधिक शब्दों का मेल है। दो या दो से अधिक शब्दों का मेल को क्या कहते हैं? संधि। अब देखो, संधि का एक अर्थ ही हम ये लेते हैं, जुड़ना, मेल होना, आपस में परस्पर मेल होना संधि कहलाती है। तो देखो, सम धन धी, धारण करना और समान रूप से उसको धारण कर लेती है संधि। दो शब्दों को, दो वर्णों को, दो ध्वनियों को, दो स्वरों को, दो व्यंजनों को अनेक प्रकार से मेल होगा और कैसे होगा इसे थोड़ा सा समझ लेते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि आपके पास एक शब्द है पुस्तकालय, इसी से समझते हैं हम पुस्तकालय, बहुत सरल शब्द है। आपने इतना जान लिया कि दो शब्द मिले हुए हैं। क्या क्या शब्द मिले हुए हैं? एक शब्द तो है पुस्तक और दूसरा शब्द है आलय।
इन दोनों को मिलाया गया है और मिला करके पुस्तकालय शब्द बना है। संधि क्या कहती है ये देखिए आप। संधि कहती है पहले शब्द का आखिरी वर्ण यानी कि ये, दूसरे शब्द का प्रथम वर्ण यानी कि ये, इन दोनों का मेल होगा और विकार होगा उत्पन्न इन दोनों के बीच ही होगा, इनमें किसी प्रकार का विकार नहीं होगा। पहली शर्त तो यह है इसकी। हम देख चुके हैं प्रत्यय उपसर्ग में कि इनमें भी विकार हो रहा है, उनमें भी विकार हो रहा है, कई प्रकार का विकार उत्पन्न हो रहा था। तो ये भ्रांति आप संधि के संदर्भ में निकाल दें। संधि कहती है कि मुझे इनसे इनसे कोई मतलब ही नहीं है, मुझे तो इन दोनों के योग से मतलब है। ध्यान से समझना, इसका आखिरी, इसका प्रारंभ। अब इसका आखिरी बोला है, इसका मतलब आपको तो क दिखाई दे रहा है, लेकिन हमें कुछ और दिखाई दे रहा है, और क्या दे रहा है, ए, और आगे वाले में तो आ है ही, और इन दोनों के योग से भी आ बना है। ये तो आपको ये बता रहा है, ये लीजिए। अब इसका मतलब था कि क, ये हम पहले बढ़ पढ़ चुके हैं और आपको मैंने ये बताया था कि प्रत्येक व्यंजन में स्वर की ध्वनि होती है अंत में। तो क पूरा है तो हलंत और ए, बोलने में देख लो क, ए की ध्वनि निकलेगी। तो हम उसी अंत की ध्वनि की बात कर रहे हैं, ए ध्वनि निकल रही है और आगे वाले में तो आ दिख ही रहा है, आ। इन दोनों के योग से क्या बना, आ। बाकी में कोई परिवर्तन नहीं हुआ, देख लीजिए ल ये, और ऐसा ही है ल ये, ये भी ऐसे ही है, प उ और आधा स त, यहां तक कोई परिवर्तन नहीं है, इसमें भी कोई परिवर्तन, इसमें भी कोई परिवर्तन नहीं। कहां विकार हुआ, यहां पर हुआ। यहां पर क दिख रहा था, यहां आ दिख रहा था, इन दोनों को जोड़ करके हमने क्या बना दिया, क के आ की मात्रा लगाकर क्या बना दिया, का। ये ध्यान से समझ लें एक बार। कहने का तात्पर्य सीधा और सरल इतना सा है कि संधि में यदि दो शब्द हैं तो दोनों शब्दों में पहले शब्द का आखिरी वर्ण, यह आपको पहचानना पड़ेगा आखिरी वर्ण कौन सा है। अगर यहां पर ई की मात्रा लगी हुई थी तो आखिरी, आखिरी का जो ध्वनि है वो ई होती फिर, और आगे का वर्ण, इन दोनों के योग से जो विकार उत्पन्न होगा या जो वर्ण या शब्द बनेगा उसी का नाम संधि है। और यही नियम से हम चलेंगे। अब देखो ये कई प्रकार के होते हैं, ये भी कई प्रकार से होगा, ये भी कई प्रकार से होगा, और फिर ये बनने वाला भी कई प्रकार से होगा। ये बात तय हो गई है कि इनसे कोई मतलब नहीं है, पहले का आखिरी, दूसरे का पहला।
इनको आपस पर परस्पर मेल होने से जो विकार उत्पन्न होगा उसी का नाम है संधि। ठीक है, इस क्रिया को नहीं, इन विकार को, यानी इसको संधि कहेंगे, इन दोनों को मिलाने को संधि कहेंगे हम। ये संधि में हम पढ़ने जा रहे हैं। अब देखो संधि में देखो ये कई प्रकार के वर्ण होते हैं और कई प्रकार के स्वर भी हैं, व्यंजन भी हैं, विसर्ग भी है, और उन्हीं के नामकरण पर इनका नामकरण हो जाएगा। अगर स्वर का स्वर से मेल हो रहा है तो स्वर संधि, और व्यंजन का व्यंजन से या व्यंजन का स्वर से हो रहा है, एक तरफ कहीं भी व्यंजन आ जाए तो व्यंजन संधि, और अगर विसर्ग दिखे आपको तो विसर्ग संधि। बस अब थोड़ा सा इतना सा पेच जरूर है कि स्वर संधि के फिर पांच भेद हो जाते हैं। स्वर संधि के इसके फिर कितने भेद हो जाते हैं? पांच। और आदि संधि तो इसी में है, स्वर में ही है। एक तरफ तो स्वर संधि और एक तरफ बाकी की दो संधियां, कौन सी? व्यंजन और विसर्ग, बराबर है। तो सबसे महत्वपूर्ण कौन सी हुई? स्वर। इसके हम पांच भेद करेंगे, वो किस रूप में करेंगे, कैसे नाम याद रखेंगे और किन किन रूपों में करेंगे, ये तो जानेंगे ही जानेंगे। सबसे बड़ी बात है, उदाहरण हम ऐसे लेकर आएंगे जो परीक्षा उपयोगी होंगे। जो उदाहरण आपने पहले नहीं देखे हैं या देखे भी हैं तो आपको याद नहीं रहते होंगे, तो आज कैसे हम उनको याद करें। याद करने का तरीका भी हम बताएंगे कि कैसे, किस तरीके से आप चिरस्थायी सदैव हमेशा के लिए उसको याद रख सकते हैं, कभी स्मरण नहीं करेंगे, और किस नियम से आप चलेंगे। एक बार अगर संधि को आपने इस सावधानी से पढ़ लिया, जीवन भर की छुट्टी, कभी आवश्यकता ही नहीं होगी। और ये सरदर्द जो है आपका बना रहता है। अक्सर हम विद्यार्थियों से सुनते हैं, पूछते हैं तो कहते हैं सबसे कठिन हमें संधि लगती है। क्यों भाई, क्या कारण है संधि लगती है? संधि सबसे सरल है। और कैसे सरल है इसे देखिए। आप अगर पूरे को एक दिन में समझना चाहेंगे तो शायद आपको लगे कठिन जटिल है, फिर सारी चीजें मिलेगी आपस में टुकड़ों में। इतना पढ़ें कि वो तैयार हो गया तब आगे बढ़े, फिर आपको तैयार हो जाएंगे। और ऐसे ही उदाहरणों से हम इस संधि नामक प्रकरण को पूरा करने वाले हैं। और देखिए इसके लिए अनिश्चित कितनी भी कक्षाएं हमारी हो सकती हैं, हम तैयार हैं कक्षा देने के लिए। तो देखिए सबसे पहले देखते हैं संधि की परिभाषा। परिभाषा पूछेगा नहीं परीक्षा में, लेकिन आवश्यक इसलिए है कि परिभाषा जानते हो तो आगे की प्रक्रिया भी आप जानते हो। क्या कहती है परिभाषा? दो या दो से अधिक वर्णों के मेल को संधि कहते हैं। सीधी तो परिभाषा ये हो गई इसकी, दो या दो से अधिक वर्ण आपस में मिलेंगे और वर्ण बताई दिए, पहले शब्द का आखिरी, दूसरे शब्द का प्रथम। यह मेल ध्वनि का भी हो सकता है, शब्द का भी, अक्षर का भी हो सकता है, किंतु इनके मेल से विकार उत्पन्न होना आवश्यक है।
विकार उत्पन्न होना आवश्यक है। अगर विकार उत्पन्न नहीं हुआ तो संधि नहीं है, वो संयोग है। क्या है? संयोग। वो तो आपस में मिल गए तो संधि थोड़ी कहेंगे उसको, संयोग कहेंगे। वहाँ संधि नहीं है, विकार उत्पन्न होना आवश्यक है। जैसे ए और ए मिलकर के आ का निर्माण कर रहे हैं, या आ और आ मिलकर भी आ का निर्माण कर रहे हैं, तो भी विकार कहेंगे कि आ भी था और आ भी था, फिर भी आ बना है। ये सारी बातें संधि के लिए आवश्यक है। और देखिए, संधि में परस्पर मिलने वाले स्वर, व्यंजन, विसर्ग होते हैं, अतः संधि का भेद भी इन्हीं के नाम पर किया गया है। देखो, विकार या मेल किस किस का होगा? या तो होगा किसका? स्वर का होगा, स्वरमाला हमारी जो है, या व्यंजन का होगा, या विसर्ग का होगा। और इसीलिए इसका नाम भी यही रखा गया, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। ये लीजिए, एक, दो और तीन। आपसे पूछे संधि कितने प्रकार की होती है, तो कहीं आप उनके उपभेदों को गिनने नहीं लग जाएँ, सीधा ही उत्तर दें, तीन प्रकार की होती है। आपसे वो तीन प्रकार ही पूछे गए हैं, इसका मतलब कौन कौन सी? स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि, बस इतना ही। अगर आगे पूछा जाता है तो आगे आपका उत्तर अलग हो जाएगा। अब देखिए, यदि परस्पर मेल से किसी प्रकार का विकार या परिवर्तन नहीं होता है तो उसे संधि नहीं मान करके संयोग माना जाएगा। यह बात तो हम बता चुके हैं। अगर विकार ही उत्पन्न नहीं हो रहा, पूरे शब्द की बात नहीं कर रहे हैं, जिसका जिन वर्णों का आपस में परस्पर मेल हो रहा है उनमें विकार उत्पन्न होना आवश्यक है, उसी का नाम संधि है। नहीं होगा तो उसे क्या कहेंगे? संयोग कहेंगे। समधन योग, केवल योग मनाए। अब देखो भेद, ये भी कई बार पूछ लेते हैं, हालाँकि इतना सरल पूछते नहीं है, लेकिन संधि पढ़ रहे हो तो पूरी भूमिका से पढ़ें, प्रस्तावना से पढ़ें और जान लें संधि कितने प्रकार की होती है। तीन, केवल तीन। कौन कौन सी? स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि। क्रमशः आप इनके नाम याद रखें। स्वर कहने की आवश्यकता नहीं है, स्वर संधि किसे कहेंगे? स्वर का स्वर के साथ मेल होगा और किस प्रकार से होगा देखिए, यानी कि स्वर बराबर आप लिख दें स्वर प्लस स्वर, दोनों तरफ स्वर हो और स्वर का स्वर से मेल हो रहा हो तो स्वर संधि है। लेकिन व्यंजन संधि देखो, व्यंजन संधि में क्या होता है? स्वर का व्यंजन से मेल होगा, इतना ही नहीं, व्यंजन का स्वर के साथ भी मेल हो सकता है। और इतना ही नहीं, व्यंजन का व्यंजन के साथ भी मेल हो सकता है। यानी कहने का मतलब एक तरफ व्यंजन होगा तो व्यंजन संधि है। हम क्या करते हैं, कई बार स्वर देखा और उसको पहचान ली, पूछा ही यही गया था स्वर है कि या व्यंजन है, तो आपने उसको कह दिया स्वर, क्योंकि स्वर देख लिया ना। नहीं, आगे ये तो देखो किससे मेल हो रहा है। एक तरफ भी अगर व्यंजन है तो निश्चित रूप से वो व्यंजन संधि चली जाएगी। ठीक, विसर्ग संधि की तो कहने की आवश्यकता ही नहीं है, केवल विसर्ग ही आपको पहचान कराएगी। जैसे मनोज, विग्रह कीजिए, मन है धन जय, ये लीजिए क्या है, विसर्ग, इसलिए इसको विसर्ग संधि कहते हैं। बहुत सीमित और छोटी कम उदाहरण इसके मिलेंगे आपको। ये संधि की सामान्य जानकारियां थी। इसमें हमने देखा है कि संधि किसे कहते हैं, संधि कितने प्रकार की होती है, संधि की क्या प्रक्रिया है। अब हम आगे इस क्लास में जान पाएंगे कि संधि के कौन-कौन से भेद किस-किस नाम से जाने जाते हैं और उनके उदाहरण किस प्रकार से होते हैं और कैसी प्रक्रिया उनकी चलती है। देखिए, स्वर संधि, सबसे पहले हम स्वर संधि को ही पढ़ लेते हैं। स्वर संधि और स्वर संधि देखो, दो स्वरों के परस्पर मेल, मेल को या योग को स्वर संधि कहते हैं। योग में दोनों ही स्वर होते हैं, ये दोनों महत्वपूर्ण बात है। दोनों तरफ स्वर होगा, ये हम पहले ही बता चुके हैं। एक तरफ भी व्यंजन आ गया तो फिर वो स्वर संधि नहीं है, फिर वो व्यंजन संधि ही है। इसलिए दोनों तरफ ही स्वर होगा, उसको कहेंगे हम स्वर संधि। परिभाषा याद रह जाएगी। कैसे? जैसे एक शब्द है शब्दानुशासन, और आपको पता चल गया कि दो शब्द इसमें हैं और दोनों शब्दों के योग से बना है शब्दानुशासन। तो टुकड़े करो, क्या टुकड़े हो जाएंगे? शब्द धन अनुशासन, इस प्रकार से। क्या योग हुआ? इन दोनों का हुआ है। इसमें क्या है अंत में? ए, और इसमें क्या है? ए, और बना क्या है? आ। ये लीजिए, और कहीं नहीं जाना है, ये उदाहरण खुद ही बताएगा अपने आप ही, सारी प्रक्रिया खुद ही बताएगा। देख लीजिए ना, द कैसे लिखेंगे? द बराबर द हलंत और ए, अंत में क्या हुआ? ए, इसलिए ए। इसमें तो पहले ही ए दिख रहा है, प्रारंभ तो प्रारंभ ही होता है, इस पर ए। और अब ये कह रहा है कि शब्दानुशासन देखिए, दा। द की जगह या क्या हो गया है? दा हो गया। दा कैसे हुआ? आ का आगमन हो गया है। कैसे हुआ है? ए और ए मिलकर के हमेशा क्या बनेंगे? आ बनेंगे। अब ये और जानेंगे कि इसको आप कहते क्या हैं। ऐसा अगर हो जाए, ए ए मिल जाए तो क्या बनेगा, ये हम आगे देखेंगे। ये प्रक्रिया है, इसका मतलब है दोनों तरफ स्वर हैं, ये भी स्वर हैं और ये भी स्वर हैं, और बनने वाला भी क्या है? स्वर है। इसलिए इसका नाम क्या रखा गया? स्वर संधि। देखो भेद, देखो स्वर संधि के, स्वर संधि के पांच भेद होते हैं, बहुत महत्वपूर्ण है। पहला और महत्वपूर्ण सवाल यहीं से निकल के आ रहा है, स्वर संधि कितने प्रकार की होती है? संधि कितने प्रकार की? तीन। अब पूछा आपसे क्या, स्वर संधि कितने प्रकार की? तो पांच है। तो कौन सी है? पांच कौन कौन से हैं? ये देखिए पांच प्रकार की हैं। क्रमशः आप याद रखें इसी प्रकार से, और इसी प्रकार से हम पढ़ेंगे। दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि, अयादि संधि। और बहुत सरल है, इनके नाम तो आपको याद रखने हैं, क्योंकि नाम याद रखेंगे ना तभी संधि को पढ़ेंगे और तभी इसकी विशेषताओं को हम याद रख पाएंगे, किसमें क्या होता है। बस इतना याद रखना है, ऐसे नहीं याद रखना कि कोई उदाहरण आ गया अब इस उदाहरण को याद रखो, बराबर लगा करके लिखो दीर्घ संधि। क्यों भाई? आपका सवाल निकलना चाहिए क्यों इसको दीर्घ क्यों कहते हैं, क्यों? इसका जवाब हम देंगे कि कैसे याद रखें कि शब्दानुशासन में दीर्घ संधि है, वो दीर्घ क्यों है, ये तरीका भी हम बताएंगे। फिलहाल आपको क्या करना है, केवल इन पांच भेदों के नाम याद रखने हैं, दीर्घ, गुण, वृद्धि, यण, अयादि। पांच के नाम याद हो गए। अब आ जाओ पहले पर, दीर्घ। आगे वाले की चिंता छोड़ दो, क्या होगा क्या नहीं होगा, लेकिन एक को याद कर लो, और ये पहली ही सबसे महत्वपूर्ण है। जैसा कि मैंने कहा था संधि के तीन भेद हैं, तीनों में सबसे महत्वपूर्ण है स्वर संधि। और फिर स्वर में भी ये पूछे हैं कि सबसे महत्वपूर्ण कौन सी है, तो दीर्घ संधि, और ये पहली ही है, इसी को हम पढ़ने जा रहे हैं। और ये देखिए, पहले ये जान लें कि सबसे पहले कि दीर्घ स्वर संधि में पूरा नाम तो देखो इसका यह है, दीर्घ स्वर संधि। आप ये नहीं कहें दीर्घ संधि नहीं कहें, दीर्घ कहने से भ्रांति होती है कि किसका भेद है, इसलिए कहें दीर्घ स्वर संधि पूरा नाम। अब आपको पता भी चल गया स्वर लगा हुआ है, इसका मतलब स्वर संधि का ही भेद है। और कौन सा भेद है? दीर्घ।
अब दीर्घ का मतलब क्या है? बड़ा। देखो ह्रस्व और दीर्घ एक दूसरे के विलोम है। ह्रस्व यानी छोटा और दीर्घ यानी बड़ा। तो इसका नाम ही है कि दीर्घ यानी बड़ी संधि। तो कैसे बड़ी है ये देखते हैं। देखो इसमें ए जो होते हैं ना, ए, ए स्वर वाला, ए वाला, इसका युग्म है, एक ई का युग्म है और एक उ का युग्म है। तीन युग्म हमने बनाए हैं। ये ऐसा लग रहा होगा क्या गणित और की तरह आ गया, लेकिन देखो कितना सरल है, कैसे योग होगा। यहां देखो आप क्या आ बन रहा है, हर स्थिति में आ बन रहा है। यहां देखो क्या बन रहा है, हर स्थिति में क्या बन रहा है, ई। एक तो ई छोटी ह्रस्व, एक बड़ी दीर्घ, तो दीर्घ बन रहा है, बराबर में दीर्घ आ बन रहा है। एक तो ए और एक आ, आ बन रहा है। और कैसे बनता है ये देख लीजिए, ए और ए दोनों आ जाएं इधर, पहले शब्द का अंतिम वर्ण और द्वितीय शब्द का प्रथम वर्ण आ जाएं तो उनके योग से सदैव आप क्या बनाएं, आ बनाएं, हमेशा ही। अगर पहला और आ, दूसरा दोनों ही ए ए आ जाएं तो क्या बन जाएगा, आ। उदाहरण आगे देखेंगे तो और समझ में आ जाएगा। फिलहाल आप इतना याद रखें कि ए और ऐसे भी क्या बनेगा, आ। और अगर इधर ए है और इधर ए की जगह अब आ जाएं तो भी क्या बन जाएगा, आ। दो स्थिति हो गई ना, ए और ए समान आ गए, और ये समान ही कहलाते हैं, ए और आ समान स्वर है, ई भी समान स्वर, ई और ई, उ और उ, ये समान स्वर है और समान स्वरों का ही मेल होता है, हमेशा दीर्घ बनेगा, ये इसकी विशेषता है। इधर ए और इधर आ गया तो भी क्या बनेगा, आ। अब तीसरी स्थिति क्या बनेगी, इधर तो आ आ गया और इधर आ गया ए, पहले आ और फिर ए आ गया तो भी क्या बनेगा, आ। और एक स्थिति, चौथी स्थिति ये बनती है, आ आया इधर और इधर भी आ आ गया तो भी क्या बनेगा, आ। ये लो, ये तो याद करने की आवश्यकता नहीं है। हर स्थिति में क्या बनाना है, आ। और स्थितियां चार प्रकार से बनेगी, किस किस की बन रही है, एक तो ए की, एक आ की, ये दो ही तो है हमारे पास, ये दो हैं तो चार प्रकार से मिलेंगे, निश्चित है। एक पहले एक बाद में, एक समान स्वरों से मिल जाएगा, ए ए और आ आ, तो चार स्थिति हो गई। चार स्थितियों में इस प्रकार से हर स्थिति में आप याद रखें आई बनेगा। और अगर इस ए को समझ लिया और आ को समझ लिया आपने तो फिर ई को भी समझ लेंगे और ऊ को भी समझ लेंगे हम। तो इसी प्रकार से देखिए, यही मैंने किया है, नीचे भी ऐसा ही किया है, छोटा ई और बड़, छोटा ई बराबर क्या बनेगा, बड़ा। और फिर बाद में भी ई आ गया तो भी बड़ा, पहले आ गया तो भी बड़ा, दोनों आ गए तो भी बड़ा। कहीं कोई दिक्कत है? कोई समस्या नहीं है। हमें हर स्थिति में क्या बनाना है, बड़ा, और बड़े को क्या कहते हैं, दीर्घ। इसलिए इसका नाम भी क्या रख दिया, दीर्घ। और स्वर का भेद है इसलिए स्वर, और संधि है इसलिए इसको कह दिया संधि। बोलो, हम कहीं से नाम लेकर आए हैं क्या? नहीं लाए, आपने खुद ने ही नाम दिया है, समझ रहे थे उसी प्रकार से नाम भी बन गए। ये लो, दीर्घ बनता है और स्थिति में दीर्घ और स्वर संधि है इसलिए स्वर, और संधि है इसलिए संधि, और यही तो इसका नाम है, दीर्घ स्वर संधि। बस आपको अगर याद रखना है तो वो ये रखना है कि आपको याद करो, वर्णमाला पढ़ाते समय मैंने ये कहा था कि हिंदी वर्णमाला में चार ह्रस्व स्वर होते हैं। ह्रस्व, ह्रस्व, ह्रस्व बोलते हैं इसको, ह्रस्व स्वर होते हैं। कितने? चार। और कौन कौन से? ए, आ, ई, ओ, उ। आ क्यों लिख रहा हूं? ए, ई, उ और री। ये लीजिए, एक, दो, तीन, चार। और इन्हीं का खेल है। अब इन ह्रस्वों को क्या बना रहे हैं हम? दीर्घ बना रहे हैं। क्या कर रहे हैं? दीर्घ। कैसे बना रहे हैं? ये खुद ही आपस में मिलेंगे। इसका समानार्थी कौन सा है? आ है। इसका कौन सा है? ई है। और इसका कौन सा है? उ है। ये लीजिए। और री का भी है, हालांकि हम पढ़ते नहीं है, हमारी हिंदी में आता नहीं है, लेकिन इस री का भी करेंगे ना तो ये लीजिए री, इस प्रकार से बन जाएगा। तो इन्हीं का हम समान स्वरों को दीर्घ में बदलने का नियम है इसमें, इसलिए इसको कहते हैं दीर्घ स्वर संधि। इतनी भी बात अगर समझ में नहीं आती है तो फिर उदाहरणों पर आ जाओ, हम इसका पीछा नहीं छोड़ेंगे जब तक ये संधि पूरी तरह से हमारे जहन में उतर नहीं जाती। ये समझ में आ गया? आगे देखिए, और ये हो रहे हैं। अब वही बात ए और ई की आई थी, वो ऊ की आ गई है। हर स्थिति में क्या बन रहा है? दीर्घ। कैसे कैसे? उ और ऊ से भी दीर्घ, उ और ऊ से भी दीर्घ, उ और ऊ से भी दीर्घ, और दोनों तरफ भी दीर्घ आ जाए तो भी क्या? दीर्घ। ये लीजिए, ये तीन वर्ण हो गए हमारे पास, ए, ई और उ, इनको दीर्घ बनाना। एक और है अपवाद स्वरूप, री का दीर्घ रूप री होता है इस प्रकार से, ये लिखने में इस प्रकार से होगा दीर्घ रूप, लेकिन हिंदी में प्रचलन में नहीं है, इसके उदाहरण भी उपलब्ध नहीं है। एक उदाहरण मिल जाता है, दो चार उदाहरण मिलते हैं। जैसे मान लीजिए पितृ और ऋण, ऐसा है मान लीजिए। अब आपसे कहें इनके योग से संधि बनाइए, इनका ये विच्छेद है, आप संधि कैसे होंगे? तो देखो इस री को भी मिलाएंगे ना, इस ये भी री है और ये पूरा है, ये भी वो बता दें, तय तो आधा है लेकिन री पूरा है और फिर भी री आ गया, तो दो बार री आया, इसका मतलब है री और री दो बार आया है। अब हमें क्या बनाना था, बड़ा री, और बड़ा री ऐसे बनता है और ये प्रचलन में ही नहीं है। इसकी एक मात्रा लगानी हो तो देखो कैसे लगी है, ऐसे बड़े की, तो इस प्रकार से। और ये अजीब सा लगता है और प्रचलन में नहीं है, इसलिए इसको लिखते नहीं है और ना काम में आता है। तो ये एक तो आपका भार कम हो गया। अब बचे कितने, तीन बचे हैं। और क्रम से वर्णमाला का जो क्रम है ना उसी को अनुसार याद रखें, इसलिए मैंने कहा था कि एक नंबर पर क्या लोगे, दीर्घ। ये आखिरी में पता बताएंगे कि क्यों आपको ये कहा गया था कि पहले नंबर पर दीर्घ संधि लें। स्वर के पांच भेद हैं और पांच में पहले नंबर पर दीर्घ लिया। याद करो वर्णमाला हम कैसे लिखेंगे, ए आ ई, ये पढ़ चुके हैं हम, ई उ ऊ री ए आई, और चलती रहेगी। ऐसे तो चलती है हमारी स्वरमाला। इस प्रकार से वर्णमाला में अगर बात करें तो अब देखो कहाँ तक लिया है, यहां तक क्रम से लिया है, छोड़ा नहीं है। और क्या क्या लिया है, सारे लिए हैं, लेकिन बने क्या क्या है, बड़ा यह है इसलिए, बड़ा यह है इसलिए, और ये तो बड़ा रूप बताया था इस प्रकार से, और ये रहा। तो महत्वपूर्ण कितने हुए, ये तीन। इसी रूप में ऐसे भी आप याद कर सकते हैं, एक तीर से दो शिकार, कि वर्णमाला की ज्ञान भी आपको यहाँ काम में आ रहा है, और इस प्रकार से ये भी आप समझ रहे हो। और क्या है, नंबर एक पर क्या रखा था, दीर्घ स्वर संधि। दीर्घ क्यों कहते हैं, ये लो दीर्घ है। इतनी बातें सारी ये प्रस्तावना की है, लेकिन परीक्षा में यहां से भी सवाल आने की संभावना बहुत कम है, लेकिन समझने के लिए है बस वो, इसलिए कि एक डर निकल जाए और हम संधि को एक रुचि के साथ में पढ़ें, समझ करके पढ़ें, स्थायी रहेगा, हमेशा याद रहेगा। अब आ जाओ उदाहरणों पर, ये लीजिए उदाहरणों पर आएंगे तो वो सारी बातें हमारे काम आएगी और हम इसको और अधिक समझते जाएंगे। कैसे देखिए, पहला ही शब्द है वेदांत। परीक्षा में तो यही आने वाला है, वेदांत का संधि विच्छेद होगा। तो अब संधि विच्छेद कैसे होगा वेदांत का, ये चार विकल्प आपको दिए हुए आएंगे, आपको एक पहचानना है, और कैसे दिए हुए आएंगे ये और देख लीजिए, वेदांत के कैसे आएंगे। वेदांत सब तो ये है, चार विकल्प देखिए, वेदाधन अंत। दूसरा वेद धन आंत। तीसरा वेद धन अंत। और चौथा वेदाधन आंत। अब आपसे पूछेगा कौन सा वेदांत का सही संधि विच्छेद है? किसका? वेदांत का। ये यहां लिख देता हूं वेदांत का। दूसरी महत्वपूर्ण बात निकल कर यह आती है, ये तो हमने देख लिया कि दीर्घ संधि है, इसमें दीर्घ स्वर संधि है, ठीक, लेकिन दीर्घ भी देखो इनमें सब में है, हालांकि उत्तर हमारा एक ही है, लेकिन सब में क्या है, कैसे है, ये देखिए। इसकी बात करें तो आ है अंत में, पहले का आखिरी में आ है और आगे क्या है, ए है। इन दोनों के योग से भी क्या बनता है, आ। तो नियम तो ये भी आ रहा है। इसमें देखो ए है और फिर आ है और इनसे भी आ बनता है, ये हमने जान लिया पहले। इसमें देखो ए है और फिर ए है और इनसे भी आ बनता है, ये भी हमें पता है। और इसमें देखो आ और फिर भी आ है और इससे भी आ बनता है। अब आप भ्रमित हो गए। अब आप ये देखेंगे कि सर ने भी ये बताया था कि कैसे भी आ जाए समान स्वर बनेगा दीर्घी और सब में बन रहा है। अब आप कौन सा चुनोगे इनमें से? देखो वेदाधन अंत, वेद धन आंत, वेद धन अंत और वेदाधन आंत। अब आपका दूसरा नियम काम करेगा, इसीलिए मैंने पहले शब्द शुद्धि पढ़ाया था। कुछ पूछ रहे थे कि आपको संधि से शुरू करना था प्रकरण कक्षा, नहीं, अगर संधि से शुरू करते और या आप भी डायरेक्ट इस संधि को पढ़ रहे हो तो अब आपके समस्या आने वाली है। क्यों? चार विकल्प हैं, बताइए कौन सा होगा। अब शब्द शुद्धि की बात आ गई, यानी जो सही शब्द होगा उसी का चयन करेंगे। क्या वेदा शब्द होता है क्या? नहीं होता, तो ये उत्तर गलत। आंत शब्द होता है क्या? नहीं होता, इसलिए ये भी विकल्प गलत। और वेद धन अंत बिल्कुल ये होता है, वेद भी और अंत भी शब्द सही है। वेदा ये लीजिए, ये गलत, तो हमारा उत्तर क्या आ जाएगा? ये आ गया। इसका मतलब है कि उनसे ही काम नहीं चलेगा कि ए का आ से हो रहा है, ए का ऐसे हो रहा है, तो ये तो बहुत सारे में हो जाएगा। आपको फिर ये देखना है कि वेदांत शब्द किस शब्द से मिलकर बना है, जो शुद्ध और सार्थक होगा, दोनों ही मूल शब्द होंगे। प्रत्यय में क्या देखा था, एक मूल शब्द होगा और अंत में शब्दांश होगा। उपसर्ग में क्या देखा था, प्रारंभ में शब्दांश होगा, बाद में मूल शब्द होगा। लेकिन संधि में क्या होता है, दोनों ही दोनों ही मूल शब्द होते हैं, दोनों ही सार्थक शब्द होंगे। अब हमारा उत्तर हो गया वेद धन अंत। वेद धन अंत को कहते हैं वेदांत।
स्थिति क्लियर? आगे देखो, स्पष्ट स्थिति होनी चाहिए, इसलिए वेद, वेदांत का हो जाएगा। ये कहने की आवश्यकता नहीं है संधि कौन सी हुई, ये तो आप पहचान ही गए, क्योंकि आप ऐसे भी लिख लें जैसे ए का ऐसे मेल होकर के आ बना है। और ये नियम अगर इसमें पहचान लिया, आपको संधि याद नहीं थी, इसी में पहचान लो, इसी में निकालो। देखो ए है, देखो ए है, और देखो क्या बन रहा है, आ, तो आप कहेंगे आ। ये तो खुद ही कह रहा था शब्द, ये तो उत्तर परीक्षा के प्रश्न पत्र में ही लिखा हुआ आया था, और इतना याद आ गया आपको कि समान स्वर मिलकर के दीर्घ बन रहा है, तो दीर्घ संधि में होता है ना, तो इसका नाम पूछा तो नाम भी बता दो, दीर्घ स्वर संधि, और उत्तर हो गया आपका। आगे देखिए हिमालय, बिल्कुल हिम यानी बर्फ होती है तो हिम ही आएगा, और आलय यानी घर होता है, ये लीजिए, तो हिम धन आलय से क्या बनी है, हिमालय बना है। किसका मेल हुआ है, देखिए ए, और आगे क्या है, आ, बना क्या है, आ। ये महत्वपूर्ण है। अब आप गलत नहीं करोगे इसको कि ए और आ मिलकर के आ बना है। देख लीजिए हिमालय, हिम की जगह माँ हो गया, हिमालय, हिमालय। इस प्रकार से विच्छेद यही होगा हिम धन आलय, क्योंकि अर्थ भी यही देता है, आलय। आलय यानी घर, हिम यानी बर्फ, बर्फ से बना हुआ घर को हिमालय कहते हैं, इसलिए हिमालय इसी से बना है। विद्यालय लीजिए तो विद्या, और आलय तो हमें रखना ही है, ये लीजिए आलय। यहां क्या हो गया, इधर देख लो, आ का मेल आ से हुआ है और बना भी क्या है, आई बना है, विद्यालय। बहुत महत्वपूर्ण है। इसको ऐसे नहीं लिख करके ऐसे भी लिख सकते हैं, एक ही बात है, ये ऐसे है विद्या, और आलय तो आलय है ही, तो भी अंत में क्या आ रहा है, आ, और आगे तो आ है ही, बन क्या रहा है, विद्यालय, आ बन रहा है। तो विद्यालय का संधि विच्छेद होगा विद्याधन आलय, इस प्रकार से। ये सरल है, बहुत सरल है, बहुत कम संभावना है कि ऐसे पूछे जाते हैं। ये समझने के लिए है, आपके समझ बढ़ाने के लिए है। वेदांत, हिमालय, विद्यार्थी, और देखिए विद्यार्थी तो क्या हो जाएगा, विद्या, विद्या से ही तो बना है, धन अर्थी। आगे कुछ नहीं करना है आपको परिवर्तन कि अर्थ कर दें, ऐसा कुछ कर दें, नहीं। और देखिए आ, और आगे क्या है, ए, बना क्या है दोनों के योग से आ। विच्छेद यही होगा विद्याधन अर्थी, अर्थी, अर्थी धारण करने वाला, तो विद्याधन अर्थी विद्यार्थी।
विद्यालय, विद्यालय का कर लिया। सावधि, ऐसा कभी कभी आ जाता है, ये थोड़ा सा है, आपको कठिन लग सकता है सावधि, लेकिन इसको गहराई में जाओ, इसके शब्द के टुकड़े करो, कहाँ टुकड़े हो सकते हैं आप सोचो। तो आप देखेंगे अगर स को अलग निकालें और आगे वाले को अलग निकालें तो टुकड़े हो गए, तो स को ही निकालो, देखो स। अब आगे क्या आपके पास ए भी है आ भी है, आप क्या निकालें, तो दोनों को रख रख करके देख लीजिए शब्द क्या बनेगा। अवधि, तो अवधि आप कहेंगे शब्द ही नहीं है। अवधि, हाँ बिल्कुल अवधि शब्द है, तो अब लिख दो अवधि। मात्रा आगे वाली कोई परिवर्तन नहीं करना है। अब बन गया स अवधि। अब देखो इसमें क्या है, अंत में ए, और इसमें क्या है ए। अब दोनों से क्या बना है आ, और कुछ नहीं किया, ये लीजिए आ बन गया, कुछ परिवर्तन नहीं हुआ, आ बन गया। इसलिए यह शब्द नया लगा मैं सावधि, क्या सावधि, लेकिन ये देखिए स धन अवधि से बना है। अवधि सहित, स का अर्थ होता है सहित, अवधि सहित को सावधि कह देंगे। ये लीजिए सावधि, सावधि जमा, सावधि ब्याज आदि। तो इस प्रकार से स धन अवधि, और परीक्षा में यही पूछा जाएगा, महत्वपूर्ण है। सावधि का संधि विच्छेद होगा, पहला सवाल। दूसरा पूछ सकते हैं सावधि में संधि का नाम, कौन सी संधि है, तो आप इस प्रकार विग्रह करके बता सकते हैं। सानुरोध, ये लीजिए स को अलग निकालो और फिर आगे देखो क्या बचा, अनुरोध। आप अनुरोध भी बचेगा आपके पास, तो आप कहेंगे अनुरोध कोई शब्द नहीं है, sabadshudhi में अनुरोध है, और अनुरोध से ही सानुरोध बना है, तो अनुरोध ये लीजिए। स अनुरोध को कहते हैं सानुरोध। अब कहने की आवश्यकता है नहीं कि इसमें अंत में अ है और इसके प्रारंभ में अ है और दोनों के योग से आ बना है। देख लीजिए क्या आई बना है क्या, बिल्कुल ये देख लीजिए यहाँ विकार उत्पन्न हुआ है। बस केवल इन दो वर्णों का ही मेल होगा, बाकी को नहीं बदलना है और संधि बन जाएगी। तो सानुरोध का संधि विच्छेद होगा स धन अनुरोध। शताब्दी, और ये भी महत्वपूर्ण है। तो देखो शताब्दी का देखो ऐसे लिखते हैं, शताब्दी पहली बात तो ये है कि शुद्ध ऐसे लिखते हैं। अब इसके टुकड़े करो, कहाँ हो सकते हैं, तो हम देखेंगे यहाँ हो सकते हैं सत, सत यानी सौ, और आगे क्या रह गया, अब्दी, अब्दी रह गए, अब्दी। हालांकि अब्दी का भी सब संधि विच्छेद होता है, अपधन दी, इसका भी होता है आगे अपधन, अब्दी का अपधन दी होता है। लेकिन आप हम यहां पर दीर्घ स्वर संधि पढ़ रहे हैं, इसलिए दीर्घ को ही पहचान रहे हैं। देखो इधर क्या है ए, और इधर क्या है ए, दोनों के योग से क्या बन गया आ, ये लीजिए। इसलिए शताब्दी क्या हो गया, अर्थ देख लो अपने आप, सत्य यानी सौ, और अब्दी यानी वर्ष। सौ वर्षों के सब सब समूह को क्या कहेंगे? शताब्दी। ये हमने क्या पढ़े थे? पहले के प्रकरणों में इन चीजों को हम देख चुके हैं, पढ़ चुके हैं, इसलिए अब समस्या नहीं आनी चाहिए वो। रत्नावली, अब समस्या आ गई परीक्षा में, और ये बहुत बड़ी बड़ी एग्जामों में भी पूछा गया है। दिखने में सरल लग रहा है लेकिन है कठिन। देखो रत्नावली, वो कठिन तब हो गया कि परीक्षा में चार विकल्प आ गए, तब हमारे लिए कठिन और दुष्कर हो गया। कैसे? रत्न धन आवली, दूसरा था, जगह कम रह गई है, रत्ना धन आवली, अलग अलग लिख रहा हूं समझ जाना। तीसरा विकल्प था रत्न धन अवली, चौथा था रत्ना धन आवली। अब आपको सब शुद्धि का ज्ञान होना आवश्यक है। स्वर संधि तो तीनों में बन रही है नियम अनुसार, तो अगर उस नियम से चले तो, लेकिन क्या स्वर संधि कहेंगे? नहीं कहेंगे, क्योंकि दूसरी शर्त यह भी है शब्द भी सार्थक होना चाहिए, अर्थ देने वाला होना चाहिए। अब आपको क्या करना है, इस पर विचार करना है। रत्नावली कहते किसको है? ऐसा नहीं कि तुलसीदास की पत्नी का नाम था रत्नावली तो हम उस तो कहते क्यों है? रत्नावली नाम क्यों पड़ा है, उसका आशय क्या है, उसका संदर्भ क्या है और उसका सही अर्थ क्या निकलना चाहिए। तो हम जान गए कि रत्न होगा, रत्न बिल्कुल रत्न से बनी है। अब रत्न भी क्या है, दो में है, देखो इसमें भी है और इसमें भी है रत्न। रत्ना तो होगा ही नहीं, इसको तो क्रॉस कर दो आप, काट दो इधर। दो विकल्पों में भी आप कंफ्यूजन हो गए कि आवली लिखूं अवली लिखूं, तो एक बार याद कर लो बस, अवली, रत्न धन अवली, अवली होता है, अवली यानी माला, लड़ी, माला आदि। तो रत्नों की अवली, रत्नों की माला, उसको कहते हैं रत्नावली। तो अवली आएगा, बस ये याद रखना, एक बार याद रखना, ये बहुत सारे शब्दों में आएगा। तो रत्नावली का संधि विच्छेद क्या होगा? रत्न धन अवली। और ये कहने की आवश्यकता नहीं है, ए का मेल ऐसे ही हुआ है और क्या बना है? आ, दीर्घ, और दीर्घ स्वर संधि हो गई है ये, इसलिए ये महत्वपूर्ण है। इन चीजों को देखें, परीक्षा में आज से पहले अगर आपने गलती भी की है तो अब नहीं करनी है बस।
ऐसे ही आ गया देखो दीपावली। दीपावली लिखते तो ऐसे हैं, दिवाली अलग प्रकार से लिखते हैं, दीपावली ऐसे लिखते हैं, बिल्कुल। अब देखो इसको क्या करेंगे हम, दीप, दीप यानी दीपक, और दीप से बनी है, ये हम पहचान लिया, यहां टुकड़ा हो गया इसका मतलब यहां। अब आगे देखो, आवली तो नहीं करोगे ना अब आप, आवली ही करोगे। दीपों की माला, दीपों की लड़ी, तो यही तो होता है दीपावली में, दीपक ही दीपक होंगे, इसलिए दीपावली, इसलिए इसका नाम पड़ा। तो दीप धन अवली शुद्ध यही होगा। और देखिए आगे, इधर भी है कुछ उदाहरण। गीतांजलि, और इसने तो बहुत से लोगों के सवाल को गलत किया है। अब हम भ्रमित हो गए कि गीता धन आगे वाला तो पता समझ में आ गया कि अंजलि है, और देखो अंजलि ऐसे लिखते हैं, ये हम sabadshudhi में पहले पढ़ चुके हैं, अंजलि बिल्कुल ऐसे ही लिखेंगे, अंजलि ऐसे ही लिखेंगे, अंजलि, ई छोटा आएगा, ठीक। अब इसमें आ गया द्वंद्व, गीत करें या गीता करें। गीतांजलि एक बहुत प्रसिद्ध पुस्तक का नाम है जो गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा लिखी गई थी, जिसे साहित्य का नोबेल पुरस्कार मिला हुआ है, ठीक। और उसी की बात कर रहे हैं, गीतांजलि। अब देखो गीता करें या गीत करें, दोनों ही शब्द हैं। गीता भी शब्द होता है और सार्थक शब्द होता है, और गीत भी सार्थक शब्द है, होता है। लेकिन अब संदर्भ इसमें लाना है इसको कि गीतांजलि में गीता का प्रयोग किया गया, गीत का प्रयोग किया गया। जो लोग गीतांजलि को पढ़े हैं ना वो जानते हैं, तो इसलिए आएगा गीत। परीक्षा में विकल्प में गीता भी आएगा, गीता धन अंजलि, अंजलि, ऐसे आपको भ्रमित करने के लिए, लेकिन आपको याद रखना है गीत धन अंजलि ही करना है। अब विग्रह क्या हो गया, देखो ए और इधर भी ए, और बना क्या है आ, ये तो आपको पता चल ही गया होगा, देख लो आ यहाँ आ गया, और यही टुकड़े किए हमने, गीत धन अंजलि। अब देखो गीतांजलि में गीतों का ही संग्रह है, गीत ही गीत है, धार्मिक और आध्यात्मिक गीतों का संग्रह है गीतांजलि। तो वो आध्यात्मिक गीतों के बारे में तो गीत धन अंजलि आएगा, गीत ही गीत है, गीतों की माला है। इस प्रकार से देखो गीत ही गीतों के लिए गीत धन अंजलि, ये बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए इसको याद रख लें। और देखो विकलांग, अब इस पर विचार करो तो विकल हो जाएगा, विकल, और आगे क्या, अंग, आंग तो नहीं करोगे आप, अंग ही करोगे। विकलांग वही तो होता है जिसका विकृत हो एक अंग, उसको कहते हैं विकल अंग, तो विकलांग हो गया। ऐसे ही प्रार्थी देखो, प्रार्थी, अब इसमें यहां टुकड़े करना है, प्र, प्रधन अर्थी, विद्यार्थी का किया था ना, वैसे उसमें विद्या थी, इसमें प्र, प्र प्रमुख विशेष रूप से। तो प्र धन अर्थी से क्या हो गया? प्रार्थी। आ कैसे आया? ए और ए मिलकर के आ गया। ये दीर्घ संधि का नियम है। स्वार्थ, आगे देखिए स्वार्थ। अब स्व तो नहीं करोगे ना, स्व ही करोगे ना, स्व यानी स्वयं, स्व और अर्थ, अर्थ यानी लाभ आदि के लिए, स्वार्थ आदि के लिए, स्व अर्थ यानी खुद के लाभ के लिए स्वार्थ बोलते हैं उसको। और ऐसा ही अर्थ होता है ना, स्वार्थ का मतलब अपना ही हित चाहना, स्वार्थ। तो स्व आएगा, स्व नहीं आएगा और अर्थ आएगा। शशांक, ये हम देखो पर्यायवाची में पढ़ चुके हैं, तो टुकड़े कहाँ होंगे? सस। और सस का अर्थ आपको बताया है खरगोश होता है। और आगे क्या है? अंक, अंक, अंक यानी गोद भी होता है, खरगोश की गोद शशांक। और चंद्रमा को कहते हैं। कैसे लगता है जैसे खरगोश उसकी गोद में बैठा हुआ हो, धब्बे बने हुए हैं सफेद रंग के, शशांक, इसलिए उसका पर्यायवाची हो गया किसका? चंद्रमा का, चंद्र का, इसलिए शशांक। अब देखो बहुत सारी कई प्रकरण एकदम स्पष्ट होते जा रहे हैं इसके साथ में। ये कड़े पढ़ें आप, ऐसे पढ़ें, इसको समझ करके पढ़ें, रट करके नहीं पढ़ें। रट कर पढ़ा हुआ थोड़े समय के लिए याद होगा, फिर भूल जाएंगे। हो सकता है लंबे समय के लिए याद हो भी जाए, लेकिन जब परीक्षा आएगी ना और परीक्षा में सामने प्रश्न पत्र होगा और घबराहट होगी, तब निश्चित रूप से भूलोगे। जो रटा हुआ है सबसे पहले वही जाता है, समझा हुआ कभी नहीं भूलता है। शशांक का सस धन अंक। स्वाधीन, देखो थोड़ा सा विचार जरूर करना है शब्द पर। स्वाधीन किससे बना है? स्व से बना है, खुद से बना है। स्वाधीन वही तो होता है, खुद के अधीन है, तो इसका मतलब स्व आएगा। ये लीजिए स्व। और आगे आधीन तो नहीं करेंगे ना, अधीन ही करेंगे। ये लो अधीन, कोई मात्रा नहीं बदलनी, कोई नया नियम नहीं लगाना, कहीं आप अपने विशेषज्ञ लगाने लग जाएं कि ये आएगा वो आएगा, नहीं, बस इन्हीं में विकार होगा। तो ए और ए मिलकर के आ बन गया, स्वाधीन का स्वधन अधीन हो गया। अरावली, ये देखिए अर धन, अब आवली मत करना, अवली करना है। ये पहले भी बता चुके हैं, मैंने कहा था बहुत बार आएगा ये अनेक में, और लोग गलतियां करते हैं इसलिए देते हैं इसको परीक्षा में। तो अर धन अवली, अर, अर नहीं है वैसे सब तो अरे है, अरे, अरे कहते हैं रथ का पहिया का जो चक्कर है ना उसको। और अरावली की आकृति कुछ ऐसी ही है, गोल रथ के पहिए की जैसी। तो ऐसे पुराने समय में क्या पता अरे आवली रहा होगा, इसका नाम कुछ भी रहा होगा, लेकिन इसका संधि विच्छेद अर धन अवली होगा। और देखो ए और ए मिलकर के आ बन गए, अरावली हो गया। इस प्रकार से अरावली का अर धन अवली, ये याद रखें। अब आ जाओ राष्ट्राध्यक्ष।
तो सीधी सी बात है, राष्ट्र से बना है, राष्ट्र और फिर अध्यक्ष है। ये लीजिए, कुछ नहीं किया हमने, केवल ए को ऐसे मिलाया है। इसमें कंफ्यूजन मत हो जाना इसमें कि ये अंत में क्या है भाई, सीधा सा है। देखो राष्ट्र को हम विस्तार से लिखें तो र हलंत और आ है, और फिर स षटकोण वाला हलंत ही रहेगा क्योंकि ए नहीं है। उसके बाद क्या है, ट है, और ये हलंत वाला ही रहेगा क्योंकि इसमें क्या लगा हुआ है, र लगा हुआ है। आगे देख लो, इनको हटा दो, और क्या आ जाएगा, र, और फिर अंत में पूरा है इसलिए ए भी आएगा। तो अंत में क्या रहा मैं, ए, और अध्यक्ष में ए आ दिख ही रहा था, इन दोनों के मेल से क्या हो जाएगा, आ। ऐसे ही तो बना है राष्ट्राध्यक्ष। थोड़ा सा आपको जोड़ बाकी गुणा भाग तो करना ही पड़ेगा, इतनी माथापच्ची तो करनी पड़ेगी, इतनी समझ तो आपको बढ़ानी पड़ेगी, और ये समझ व्यर्थ नहीं जाने वाली है, ये आगे भी काम आएगी। हर प्रकार से आपको, और संधि में हर प्रकार से आपके काम में आ जाएगी। अब राष्ट्राध्यक्ष को समझ गए ना आप, इससे ज्यादा विस्तार तो मैं क्या बताऊं। कामायनी देखो, कामायनी बिल्कुल जयशंकर प्रसाद की प्रसिद्ध रचना है कामायनी। कामायनी अब टुकड़े करना है, क्या शुरू में कर देंगे कैसे ही? नहीं, याद करो कामायनी शब्द किससे बना है, काम से बना है। कामगोत्र की पुत्री तो है सरदा, तो कामायनी देखो कैसे करेंगे हम टुकड़े, काम और धन आयनी नहीं करेंगे, आयनी करेंगे, स्त्रीलिंग है आयनी, आयनी, और ये लीजिए ए और ए और बराबर आ, बन गया आपका शब्द कामायनी। कैसे बना, काम धन आयनी से बना है, तो कामायनी का संधि विच्छेद होगा काम धन आयनी। ये लीजिए, ये सारे महत्वपूर्ण है। एक ही प्रकार के दो तीन उदाहरण मैं नहीं बता रहा आपको, इसलिए नहीं बता रहा कि इनकी संख्या बढ़ाने से कोई मतलब नहीं है, आपको तरीका आ जाना चाहिए। हो सकता है इनसे मिलता जुलता दूसरा शब्द भी आ जाए, जैसे रत्नावती कनकावती आ जाए और कुछ आ जाए, तो आपको कंफ्यूजन नहीं होना है। फिर आपको ये नियम पता है तो आप किसी भी शब्द को दे दें, आप उसका विग्रह कर ही दोगे, और ये आवश्यक भी है। और देखो आगे, कारागार, यहां भी थोड़ा सा समझने का फेर है। काराधन आगार, ये बहुत महत्वपूर्ण है और पूछा भी गया है अभी हाल ही में, काराधन आगार। अब देखो इसमें सब तो कार भी बनता है, कार धन आगार, लेकिन हमने इसको नहीं लिया।
आगार नहीं लिया। क्यों नहीं लिया? क्योंकि ये गलत है। कार तो हिंदी में कोई शब्द है ही नहीं हमारे पास, है क्या कोई? हो सकता है कोई प्रत्यय हो लेकिन शब्द नहीं है, मूल शब्द नहीं है कार, और हम उसकी बात करेंगे नहीं। किसकी? अंग्रेजी में ऐसे लिखते हैं सी ए आर, ये तो अंग्रेजी का हुआ, हिंदी का तो है नहीं, इसलिए नहीं। और दूसरी बात देखो, कार, कार यहां अर्थ नहीं देगा। कारागार क्या कहते हैं? कारा और आगार, आगार तो स्थान है, पता है आपको, आगार जैसे राज्य पथ परिवहन निगम आगार आदि, तो आगार तो है। जैसे मान लीजिए कोई भी आगार लिखा हुआ तो आगार का मतलब वह स्थान जहां आना जाना रहता है, रुकते हैं, ठहरा होता है, वहां आगार बोलते हैं। और कारा, कारा कहते हैं जो चारों तरफ से घिरा हुआ हो, इसलिए कारागार। चारों दीवारी बंद हो, घिरी हुई हो, और इस प्रकार का स्थान क्या कहलाता है? कारागार। तो आप विग्रह में कारा ही करेंगे, कार नहीं करेंगे, और आगे भी गार नहीं करेंगे, आगार करेंगे, अगार भी नहीं करेंगे, क्योंकि आगार ही शब्द है और कारा ही शब्द है, इसलिए कारागार। एक बार समझो, एक बार इसे याद करो, हमेशा के लिए तैयार। तो कारागार का क्या हो जाएगा? काराधन आगार, कारा। चाहो तो आप इनको हाथों हाथ लिखते भी जाएं। अब देखो महाशय, बिल्कुल महा। अब क्या करें? क्या सही कर देंगे डायरेक्ट? सही करेंगे तो फिर संधि में नहीं आ रहा। क्या करेंगे? आशय, उसको कहते हैं महाशय। किसको? महाआशय से मिलकर बना है महाशय। और आ और आ मिलकर भी क्या बनेंगे? आ। इसको देखकर लग नहीं रहा था लेकिन ऐसे होगा, याद कर लेना। मुक्तावली बहुत महत्वपूर्ण है, मुक्तावली। अब देखो इसके भी दो में विग्रह बता रहा हूं, दोनों में से आप बताना कौन सा होगा। मुक्त, अब आवली तो मैं लिखूंगा नहीं क्योंकि आपको पता चल गया कि आवली है शब्द, ये तो विशेष है, याद कर लेना। और एक है मुक्ता, ये भी आवली। परीक्षा में तो और कुछ भी लिखा हुआ आ सकता है प्रश्न पत्र में तो, लेकिन देखो ये दो में कंफ्यूजन रहेगा आपके, इन दो में रहेगा। अब बताओ कौन सा आएगा? मुक्त धन अवली करें या मुक्ता धन अवली करें? और आपको पता है ए ए मिलकर भी आ बन रहा है और आ और ए मिलकर भी आ बन रहा है, आपका नियम तो वहां खारिज हो गया। अब आपको क्या करना है? अब ये देखना है कि मुक्तावली शब्द किन से मिलकर बना, इससे, इससे ज्यादा महत्वपूर्ण कौन सा है। तो ये तो कभी होगा ही नहीं, ये तो गलत है, आपका होगा ये नीचे वाला मुक्ता धन अवली। और क्यों होगा ये देख लीजिए, मुक्त भी शब्द है और मुक्ता भी शब्द है। मुक्त का तो मतलब है रहित, के बिना। तो क्या यहाँ मुक्तावली कोई पंक्ति है वो बिना किस किसी के भी रहित रहित है, मतलब सहित नहीं है, बिल्कुल उससे मुक्त है, उसको मुक्तावली बोलते हैं क्या? नहीं, मुक्तावली तो उसको बोलते हैं मुक्ता। मुक्ता एक बहुमूल्य पत्थर, रत्न, मुक्ता, हीरे आदि। तो मुक्तावली, उनकी माला को, मुक्ताओं की बनी हुई माला को मुक्तावली कहते हैं। इसलिए ये उत्तर आएगा, ये मत कर देना कभी, ये गलत हो जाएगा। इसलिए महत्वपूर्ण है मुक्तावली। देखो, आज से पहले याद नहीं हुए तो अब कक्षा देखते हुए जरूर याद हो जाएंगे, इतना मुझे विश्वास है। पंचायत, तो देखो पंचायत में पांच लोग होते हैं, तो पंच और आयत, बस कुछ नहीं करना। पंच उल्टे हाथ से लिख रहा हूं, समझ जाना आप, पंच आयत सुन करके समझ लेना। यातायात, ऐसे में भी घबराना नहीं है, यात और फिर देखो आयात, आना और जाना, यात आयात से क्या बना है? यातायात, बस कुछ नहीं, इसके आ की मात्रा लग गई, ये शब्द बन गया। तथापि, तथा और धन अपि, मात्रा नहीं बदलनी है। मैंने कहा था कि अपि में ये रहेगी तो ये रहेगी, तथापि का तथापि। हास्यास्पद, अब इसको हास्य ही करेंगे और आगे आस्पद, हास्य नहीं होता शब्द, हास्य ही होता है, तो हास्य धन आस्पद। सिंहासन, बिल्कुल सिंह ही करना है, सिंगा तो नहीं करोगे ना, क्यों करोगे, शब्द ही नहीं है। और आसन, ये लीजिए, बहुत सरल है। सुधांशु, ये लीजिए, अब शुद्ध नहीं करोगे सुधा करोगे, सुधा यानी अमृत होता है। और फिर आगे अंशु, ये लो अंशु से बनाया सुधांशु। और सुधा यानी अमृत और अंशु यानी किरण, अमृत की किरणें जो देता हो उसे क्या कहते हैं? यही चंद्रमा, इसलिए इसका पर्यायवाची है चंद्रमा, इसलिए इसको क्या कहते हैं? सुधांशु। तो ऐसे वो भी तैयार हो रहा है, इस नियम को भी समझ रहे हैं। सुधा यानी अमृत होता है, ये भी पर्यायवाची याद है। अंशु यानी किरण होता है, ये भी याद है। कितने सारे सवाल एक साथ क्लियर हो रहे हैं। सुधांशु इसी प्रकार से होगा। याद करो, चंद्रमा को कह रहे हैं और हम कह रहे हैं कि अमृत की जैसी उसकी चांदनी होती है, किरणें होती हैं, इसलिए सुधा धन अंशु, सुधांशु। समझ करके पढ़ें, बहुत ही आनंद देती है हिंदी और व्याकरण आदि तो बहुत ही आनंद देती है। एक तो ये निकाल दो दिमाग से कि ये बहुत ही मतलब हमें अरुचिकर है, नहीं, बहुत रुचिकर है, और रुचि के साथ इसको समझे पढ़े। रविंद्र ऐसा भी आएगा परीक्षा में। और हमें क्या करना है, शुद्धता का ध्यान रखना है। रवि यानी सूर्य होता है और रवि ऐसे लिखते हैं, और इंद्र में ई छोटी आती है, ये पता है। ये लीजिए, इंद्र है आगे, रवि धन इंद्र, ई के उदाहरण आ गए हैं। इसका मतलब है इधर तो था छोटा ई और उधर भी था छोटा ई, और बना क्या है, दीर्घ ई। देख लो, यही बना है। तो रविंद्र का इस प्रकार से होगा रवि धन इंद्र। बहुत सरल है, इसको अच्छी तरह से याद कर लें। रविंद्र है। प्रतीक, बिल्कुल प्रति उपसर्ग है तो प्रति ऐसे ही लिखते हैं, क्या बड़ी लगा दें, नहीं। और फिर इक है, इक यानी एक, प्रति यानी प्रत्येक, प्रत्येक एक को प्रतीक कहते हैं, तो प्रतिधन इक से पढ़ना है प्रतीक। अभिप्सा, तो अभी उपसर्ग है, अभी ऐसे लिखेंगे, और आगे क्या है, इप्सा, तो ई बढ़ाएगा, इप्सा। अभिप्सा इच्छा, तो विशेष इच्छा को अभिप्सा कहते हैं, अभिधन इप्सा ऐसे। परीक्षा, बिल्कुल परी चारों तरफ परी ऐसे आएगा, और इच्छा ई बड़ा ही आएगा। क्या हुआ, छोटे ई का बड़े ई से मेल होकर के बड़ा ई बन गया, परीक्षा ऐसे हो गया। गिरीश, बिल्कुल गिरी से बना है और गिरी ऐसे लिखते हैं, गिरी यानी पर्वत। और आगे ईस है, और ये एक बार याद कर लो, ईस यानी भगवान होता है, ईस ऐसे लिखते हैं, ई भगवान होता है, ई तो बड़े ही आएगा, भगवान तो बड़े ही होते हैं, छोटे थोड़े होते हैं, तो ईस ऐसे। इंद्र में छोटा आएगा, ये ध्यान रखना। हरीश, ये लीजिए, अब क्या करें, हरि तो यही लिखना पड़ेगा, और क्या, ईस, हरीश, ईस है तो ईस तो ऐसे लिखेंगे, हरि ऐसे लिखेंगे, लो हरि धन ईस। श्रीस, ये पहले भी बता चुके हैं, श्री और धन। अब देखो सही नहीं लिख देंगे, ईस और है, ये लो एक ई और आ गया ना, तो भी कोई फर्क नहीं पड़ा, क्योंकि बड़ा ई और बड़ा ई मिलकर भी बड़ा ई ही बनाते हैं, इसलिए श्रीस, श्री यानी लक्ष्मी, ईस यानी स्वामी, लक्ष्मी का पति अर्थात विष्णु, श्रीस विष्णु को कहते हैं, तो ये भी देख लिया। मुनीश्वर, और यहां देख लीजिए मुनीश्वर, अब मुनि तो ऐसे ही लिखेंगे ना, और ईश्वर आपको पता है, ईश्वर शब्द शुद्ध ऐसे होता है। बस ये लीजिए, ई छोटा और फिर ई बड़ा, और दोनों के योग से बन गया बड़ा ई।
ये देख लो, मुनीश्वर, तो मुनि धन ईश्वर से बना है मुनीश्वर। रजनीश, ये और देख लो रजनी। अब आपको पता है कि नी बड़ा ही होता है रजनी में, स्त्रीलिंग है इसलिए भी रजनी धन ईस, और ई में ई बड़ा होता है। ये लीजिए बड़ा ई और बड़ा ई मिलकर के क्या बनाएंगे, बड़ा ई बना रहा है। दीर्घ स्वर संधि रजनीश, रजनी धन ईस, रजनी यानी रात और ईस यानी स्वामी, रात का स्वामी हो उसको कहते हैं रजनीश। किसको कहेंगे? चंद्रमा को। तो चंद्रमा का पर्यायवाची हो गया रजनीश। ये सारे उदाहरण बहुत महत्वपूर्ण है, इनको अच्छे से समझ लें, लिखकर याद करें, समझ करके याद करें। और आगे देखिए और कुछ उदाहरण देखते हैं। मंजूषा, ऐसा भी आ जाए मंजूषा, और देखो कैसे, दोबारा से लिखकर बता देता हूं, हो सकता है छोटे अक्षरों में आ रहे हों। मंजूषा ऐसे लिखते हैं, शुद्ध, बिल्कुल शुद्ध है। विच्छेद करो, संधि विच्छेद करो, मंजू, और मंजू में हमेशा छोटी ई की मात्रा, ऊ की मात्रा ही आएगी, क्योंकि मंजू यानी होता है सुंदर, तो मंजू ऐसे ही लिखते हैं, कोई बड़ी मात्रा लगाते हैं तो वह शुद्ध हो गया इसका मतलब मंजू। और आगे देखो क्या है, ऊषा, और ऊषा में ऊ छोटा आता है, मंजूषा। हुआ क्या है ये देखो, इधर तो क्या था ऊ, और इधर भी क्या था ऊ, छोटा ही था दोनों, और दोनों मिलकर के क्या बन गए, बड़ा ऊ। इसलिए मंजूषा में बड़े ऊ की मात्रा हो गई, लेकिन मंजू में क्या है, छोटी, ऊषा में क्या है, छोटे। ये ऊ का मेल है, दीर्घ स्वर संधि में ऊ का भी होता है, हमने ए का भी देखा और ई का भी देखा, अब ऊ का आ गया है। इसके उदाहरण कम मिलते हैं, लेकिन देखो किस प्रकार से हो गया। तो मंजू धन ऊषा से बना है मंजूषा, इस प्रकार से। ऐसे ही है लघुत्तम, लघुत्तम संधि विच्छेद कीजिए तो लघु लिखो। अब आपको पता होना चाहिए लघु तो ऐसे ही लिखते हैं, ऊ की मात्रा छोटी है, और आगे उत्तम है तो ऊ, उत्तम में भी ऊ छोटा ही आता है। हुआ क्या है, छोटे ऊ का मेल किससे हुआ है, छोटे ऊ से हुआ है, क्या बना है, बड़ा ऊ। ये लीजिए, इसलिए लघुत्तम में तो बड़ी ऊ की मात्रा आएगी, लेकिन लघु में क्या आएगी, छोटी, इसलिए इसको दीर्घ स्वर संधि कहते हैं। तो लघुत्तम का लघु धन उत्तम, विकल्प को ध्यान से देखना है, वहां ध्यान से देखने पर पता चलेगा। देखो एक विकल्प में ऐसे भी लिखा हुआ रहेगा, कैसे, लघु धन उत्तम, ऐसे भी लिखा हुआ आएगा। कहीं आप इसको चिन्ह लगा दो, नहीं ये गलत है, सही तो यही है। क्यों? क्योंकि शुद्ध में यही होता है, सब शुद्धि में इसलिए यही है।
और देखो लघुर्मी, ये भी एक ही प्रकार का है, लेकिन इसमें थोड़ा सा फेर है। क्या फेर है? देखो लघुर्मी, तो लघु आपको ये पता चल गया, लघु ऐसे लिखेंगे। अब उर्मी का एक बार और याद कर लो, उर्मी में उ बड़ा आता है बस। उर्मी, उर्मी यानी लहर होता है, तो उर्मी देखो उ बड़ा ही आएगा। अब यहाँ किसका मेल हुआ है? छोटे ऊ का बड़े ऊ से मेल होकर भी क्या बनेगा? बड़ा ऊ बनेगा, इसलिए लघु उर्मी। उर्मी ऐसे लिखते हैं, बस ये याद रख लेना, इसमें कोई समझने वाली बात नहीं है। आगे देखो मृत्युपरांत, ये लीजिए मृत्युपरांत या नहीं प्रांत, ये लीजिए मृत्युपरांत। अब देखो इसका विच्छेद करो, कहाँ करेंगे टुकड़े? मृत्यु हो जाएगा एक तो मृत्यु, और मृत्यु ऐसे लिखते हैं, और फिर आगे क्या है? उपरांत। ये ध्यान से समझ लेना एक बार इसको, शब्द को पहले परीक्षा में ये आ गया तो इसको समझो, दो शब्द कौन कौन से हैं, टुकड़े कर करके देखो कौन से टुकड़े हो रहे हैं और कौन सा सही बैठ रहा है। ये हो जाए तो फिर sabadshudhi पर आ जाओ कि शब्द शुद्ध कैसे लिखते हैं। बस मृत्यु के बाद के समय को क्या कहते हैं? मृत्युपरांत, इसलिए मृत्यु धन उपरांत ही होगा। भानुदय, बिल्कुल भानुदय तो ऐसे लिखते हैं भानुदय, लेकिन विग्रह करेंगे तो भानु, अब ये ऊ छोटा आएगा और उदय में भी छोटा ऊ आता है, भानुदय। हुआ क्या है? ऊ का मेल ऊ से हुआ है, छोटे हैं दोनों ही, और बना क्या है? बड़ा ऊ। ये ले, इसलिए भानुदय हो गया है, ये याद रखना। और देखो सुक्ति, ये महत्वपूर्ण है, कई बार परीक्षाओं में पूछा है, क्यों पूछा है ये जान लो। अब सु लिखना है, क्या सु ऐसे लिखोगे क्या आप? ऐसे तो सु होता ही नहीं है, सु यानी अच्छा होता है। सु कैसे लिखेंगे हम? सु ऐसे लिखेंगे सु, इसलिए याद था। अब आगे क्या है? उक्ति है, उक्ति यानी कथन होता है, ये लीजिए विच्छेद हो गया, क्या हुआ है? ऊ का मेल ऊ से हुआ है, बना क्या है? बड़ा ऊ, इसलिए सुक्ति में तो बड़ा ऊ आएगा, लेकिन सु धन उक्ति ये दोनों ही छोटे रहेंगे, उसको बोलते हैं सुक्ति। और देखो अनुदित, ये भी महत्वपूर्ण है, अनुदित ऐसे कहते हैं, क्या हो जाएगा? अनु उपसर्ग है ना, ऐसे ही लिखेंगे अनु, और उदित है, उदित में भी ऊ छोटा ही आता है, उदित। ये लीजिए छोटे छोटे ऊ का मेल होकर के बड़ा ऊ बन गया, अनुदित का अनुधन उदित हो गया, बस।
सतीश, ये महत्वपूर्ण है, सतीश निकालो शब्द, याद करो सतीश किन किन शब्दों से मिलकर के बना है, कैसे बना है। देखो सती लिखना है, अब ये पता होना चाहिए सती में ती बड़ा आएगा, छोटा नहीं आता, स्त्रीलिंग है और ज्यादातर सामान्यतः स्त्रीलिंग शब्दों में एक ही मात्रा आती है तो दीर्घ आएगी। सती धन, अब ईस करना है, ईस में ई बड़ा ही होता है, ईस यानी भगवान। और देखो क्या बना है, बड़े ई का मेल बड़े ई से होकर के क्या बना, बड़ा ई बना है। और इसको कहते क्या है, देखो पूरे को कौन हो गया सतीश, सती का ईस यानी कि क्या हो गया शिव। सती का स्वामी कौन है, शंकर भगवान है, इसलिए शिव। ये आपके किस में आ जाएगा, ये आपके उसमें sabadshudhi में भी आ गया। आपने इसका नियम ये भी जान लिया, शब्द कौन कौन से शुद्ध लिखते हैं, और आपने इसका पर्यायवाची भी जान लिया कि शिव का पर्यायवाची सतीश भी है एक, इस प्रकार से। और ये शुद्ध आपने जाना ही है सतीश। और देखो नारीश्वर, नारीश्वर इस प्रकार से। तो क्या करना है, नारी कहने की आवश्यकता है क्या, ई की मात्रा छोटी आएगी बड़ी आएगी, बड़ी आएगी। आगे क्या है, ईश्वर। तो नारी धन ईश्वर से क्या बना है, नारीश्वर। ये थी आपकी कौन सी संधि, कौन सी संधि थी आपकी, ये थी स्वर संधि में पहला प्रकार। और कौन सा प्रकार, दीर्घ संधि का। देखिए दीर्घ स्वर संधि, आपका कार्य यहीं समाप्त नहीं हो गया कि आपने क्लास देख ली हो गया, नहीं। अब आपको जो भी आपके पास उपलब्ध पुस्तक है जिसमें उदाहरण दिए हुए हैं उनको और देखना है। विग्रह को बाद में खुद करके देखो कि इसका विग्रह यह होगा, इसका विग्रह यह होगा, आदि कर करके देखो। कोई भी उदाहरण आपको ऐसा नहीं मिलेगा जिसका आप नहीं कर पाएंगे। और अगर दो चार नए मिल जाएं तो आपकी तपस्या ही सफल हो जाएगी। इसलिए अब आपको एक दिन में यही तैयार करना है, आगे की चिंता नहीं रखनी है, आगे क्या आएगा, उसमें क्या होता है, उसमें क्या नहीं होता है, केवल दीर्घ स्वर संधि की चिंता करनी है। दीर्घ स्वर संधि में इसको ध्यान से सुन लिया होगा, समझ लिया होगा, और आप अनेक उदाहरणों से इसे और देख लें। बस ये प्रकरण तैयार। आगे हम आगे के भेद को लेकर के फिर आएंगे। आज के लिए इतना ही है, धन्यवाद।